आज हमारे पास क्वेश्चन है Exercise 3.6 का, find greatest number which divides 1305, 801 and 405 completely. यानी बड़े से बड़ा ऐसा अदद मालूम करना है, बड़े से बड़ा ऐसा अदद मालूम करना है जो जिस पर 1305 मुकम्मल तकसीम हो जाए, 801 मुकम्मल तकसीम हो जाए और 405 मुकम्मल तकसीम हो जाए। तो इसका मतलब ये हुआ कि 1305, 801 और 405 का हमने HCF मालूम करना है। यानी हाईएस्ट कॉमन फैक्टर ही ऐसा नंबर है जिस पर तीनों नंबर्स जो हैं वो मुकम्मल तकसीम होंगे। तो तीन नंबर्स में से हमारे पास 1305, 801 और 405 है। इन तीन नंबर्स में से कोई से दो नंबर हम ले सकते हैं। तो पहले हम 1305 और 801 को ले लेते हैं। इसमें से आपके पास बड़ा जो है वो 1305 है, इसको हम अंदर रख लेते हैं और 801 पर हम इसे डिवाइड कर लेते हैं। अब 801 को अगर हम 2 से मल्टीप्लाई करें तो ये 1305 से बढ़ जाता है, तो एक से ही करेंगे, ये आपके पास 801 आ जाएगा। इसे इसको हम माइनस कर लेंगे, 5 में से 4 माइनस होगा तो एक माइनस होगा तो 4 बाकी, ये 0 का 0 आएगा और 3 में से 8 नहीं जा सकती, इसके साथ इसको मिलाएंगे 13 बन जाएगा, 13 में से अगर 8 जाएं तो 5 बाकी, आपके पास आ गया 504। अब हम इसको इस तरह से बढ़ा के यहाँ पर जो रकम है इसे हम अंदर लिखेंगे। अब आपके पास क्वेश्चन आ गया 801 डिवाइडेड बाई फोर हंड्रेड एंड, uh, 504। अब 504 को 2 से हम ज़रब करेंगे तो ये 1008 आएगा, यानी इससे बढ़ जाएगा। तो इसे भी एक के बारे पर करेंगे तो 504 को 1 से मल्टीप्लाई करेंगे, वही चीज़ आ जाएगी 504। तो ये आपके पास 1 में से 4 माइनस नहीं हो सकता, इसके पास जाएंगे कैरी लेंगे, ये खुद 0 है, इससे कैरी लेंगे, 8 से इसको 0 देंगे, कैरी लेंगे तो ये 7 रह जाएगा, ये 10 बन जाएगा। इससे कैरी इसको देंगे, ये यहाँ पे 9 रह जाएगा और ये 11। अब 11 में से 4 अगर माइनस हो जाए तो आपके पास कितना रह जाता है, 5 6 7 8 9 10 11, 7 बाकी। इसी तरह से यहाँ 9 आ गया, 9 में से 0 माइनस होंगे तो 9, और यहाँ पे 7 रह गया, 7 में से 5 माइनस हो जाएं तो 2।
अब आपके पास रह गया क्या? Two hundred and ninety seven. इसको आगे इस तरह से बढ़ा लें और यहाँ पर जो रकम है इसे अंदर रख लें, यानी फाइव हंड्रेड एंड फोर को अंदर रख लें। अब दो सौ सतानवे <clears throat> को अगर हम दो से भी ज़रब करते हैं <clears throat> तो ये आपके पास कितना आ जाता है? Three seven are twenty one, three seven is twenty one, two carry, three nine are twenty seven, twenty seven में टू ऐड करें ट्वेंटी नाइन, फिर two carry, three two are six, six में टू ऐड करें तो एट, ये आपके पास एट हंड्रेड एंड नाइन्टी वन आ रहा है और हमें फाइव हंड्रेड एंड फोर चाहिए। तो अच्छा, ये हमने थ्री से किया, टू से चेक कर लेते हैं। Two seven are fourteen, one carry, two nine are eighteen, eighteen में वन ऐड करो नाइनटीन, फिर one carry, two two are four, four में वन ऐड करो five, five hundred and ninety four आ रहा है और हमें चाहिए फाइव हंड्रेड एंड फोर, तो बढ़ रहा है, टू का बारह तो हम वन का लगा लेंगे फिर टू हंड्रेड एंड नाइन्टी सेवन। अब फिर इसी तरह से इसे कैरी लेंगे, ये दस बन जाएगा, ये इससे कैरी देंगे, इधर नौ रह जाएगा, इधर चौदह। अब चौदह में से अगर सात माइनस हो जाए तो सात बाकी, इधर आपके पास नौ रह गया, नौ में से नौ जाएंगे तो ज़ीरो, इसी तरह यहाँ पे चार रह गया, चार में से दो जाएंगे तो दो बाकी। इसको इस तरह से आगे बढ़ा दें, नौ सौ सतानवे को दो सौ सतानवे को अंदर लिख लें। अब ये दो सौ सात है, ये दो सौ सतानवे, इसको दो सौ ज़रब करेंगे ये चार सौ चौदह बन जाएगा, बढ़ जाएगा। फिर वही एक का बारह, यानी दो सौ सात आपके पास आ जाएगा। सात में से सात माइनस होगा ज़ीरो, ये नौ का नौ आपके पास आ जाएगा, दो में से दो जाए कुछ नहीं बाकी। इसी तरह से हम इसको अगर आगे बढ़ा दें तो इसको हम अंदर रख लेंगे, यानी दो सौ सात, यहाँ पे जगह नहीं तो इधर कर लेते हैं। ये आपके पास दो सौ सात, यानी इसी चीज़ को हमने आगे कंटिन्यू रखना है। ये आपके पास नब्बे आ गया। अगर हम नब्बे को दो से ज़रब करें, two zero is zero, two nine are eighteen, यानी वन हंड्रेड एंड एटी, तो टू से इसको मल्टीप्लाई करेंगे क्योंकि थ्री से बढ़ जाएगा, टू से करें तो आपके पास आता है वन हंड्रेड एंड एटी। सेवन में से ज़ीरो माइनस होगा सेवन, ज़ीरो से एट माइनस नहीं हो सकता, इसे कैरी लेंगे टेन बन जाएगा, टेन में से एट माइनस हो जाए तो टू, और इसी तरह वन में से वन माइनस हो जाए तो कुछ नहीं होगा। इसको ऐसे बढ़ा दें, नब्बे को अंदर लिख लें। अब ट्वेंटी सेवन को अगर हम थ्री से मल्टीप्लाई कर लें, Three seven are twenty one, two carry, और थ्री टू are six, six में टू ऐड करें सेवन एट, यानी एटी वन आ रहा है, नाइन्टी के करीब करीब है। तो थ्री से हमने इसे मल्टीप्लाई किया तो आपके पास आ गया एटी वन। तो यहाँ पर हम ट्वेंटी सेवन को अगर थ्री से मल्टीप्लाई कर लें तो आपके पास एट्टी वन आ जाता है। ज़ीरो से वन माइनस नहीं हो सकते, ऐसे कर लेंगे टेन, टेन में से वन माइनस हो जाए नाइन रह जाता है, यहाँ एट रह गया, एट में से एट माइनस हो जाए कुछ नहीं बाकी। इसको इस तरह से आगे बढ़ा दें, ये ट्वेंटी सेवन को हम अंदर रख लेंगे, nine three are twenty seven, यहाँ पे ये कंप्लीट डिवाइड हो गया। अब आपके पास एक रकम रहती है फोर हंड्रेड एंड फाइव, ये वाली रकम रहती है। तो जो रकम आपके पास रहती है उसको हम अंदर लिख लेंगे और यहाँ पर आपके पास जो बाहर रकम है इसे हम यहाँ पर बाहर रखेंगे, फिर इसे हम डिवाइड करेंगे। अब ये नाइन पे कंप्लीट डिवाइड होती है, तो देखें nine four are thirty six होता है, तो कितना फोर बाकी फोर्टी फाइव बन जाएगा, और nine five are forty five, यानी नाइन को अगर हम फोर्टी फाइव से मल्टीप्लाई करें तो ये आपके पास फोर हंड्रेड एंड फाइव आ जाता है। कंप्लीट डिवाइड हो गया। अब अगर मज़ीद कोई रकम होती तो हम उसे अंदर रखते और नाइन को उसी तरह बाहर रखते, फिर इसी तरह डिवाइड करते। अब मुकम्मल डिवाइड हो गया तो आपके पास ये जो लास्ट डिजिट आया है ये आपका ग्रेटेस्ट नंबर है, यानी HCF है। Thanks for watching my video.